इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। आपके बच्चे के पेट में परेशानी हो जाती है, तो हो सके तो इसे खाने के साथ दें। क्योंकि यह दवा एक एंटिबाउटिक है और वायरस के कारण होने वाले इंफेक्शन में असर नहीं करती है। डॉक्टर खानसी और जुकॉम के लिए इस दवा की सलाह तभी देते हैं, जब उन्हें किसी भी अंतरनेहित माध्यमिक बैक्टिरियल संक्रमन का पता लगता है। इस दवा के कुछ मामूली और अस्थाई साइड इफेक्ट्स में उल्टी, डायरिया, यानि की डस्ट, मिचली आना, रैश और सिर्दर्द शामिल हैं। आपके बच्चे के शरीर को इस दवा की आदत लगने के बाद यह साइड इफेक्ट कम हो जाएंगे। हाला कि अगर यह प्रभाव रहते हैं और आपके बच्चे को परिशान करते हैं तो डॉक्टर को तुरंट कॉल करें। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।